कि नितीश कुमार जैसे पढ़े लिखे व्यक्ति के मुख्यमंत्री रहते हुए बिहार में शिक्षा व्यवस्ता का ध्वस्त हो जाना उनके 17 साल के शासंत काल का सबसे बड़ा काला अध्याय है। बिहार में जो शिक्षा की हालत है कई लोगों को लगता है कि यहाँ पर शिक्षकों की गुरवत्ता की वज़ा से यह परिसानी है। ये समस्या का एक मात्र पहलू नहीं है, छोटा सा पहलू है, शिक्षकों की गुरवत्ता एक पहलू है, लेकिन बिहार में जो शिक्षा व्यवस्ता द्वस्त हुई है, हम लोग आपना आकलन ये है, समता मूलक शिक्षा नेती बनाने के चक्कर में, सरकार ने पिछले 5-10 सालो में, इसकूलों में पढ़ाई हो रही है, कि नहीं शिक्षक हैं, कि नहीं इसकी चिंता नहीं की, हर गाओ, हर पंचायत में बिध्याले खोल दिये गए, जहां नहीं खोले गए, वहां बिध्याले को उतक्रमित कर दिया गया, पूरा जो शिक्षा व्यवस्ता बिहार में है, ये उत्क्रमित बिद्याले और नियोजित सिक्षकों के आधार पर चल रहा है, न कहीं नियमित सिक्षक है ना नियमित कोई बिद्याले है, जो मध्य बिद्याले था उसी को उच्ष बिद्याले बना दिया, जो प्रात्मिक था उसको मध्य बना दिया, नतीजा ये हुआ, कि जहाँ पर स्कूलों के बिल्डिंग है, वहाँ पर सिक्षक नहीं है, जहाँ पर सिक्षक हैं, वहाँ पर बिल्डिंग नहीं है, जहाँ दोनों हैं वहाँ बच्चे नहीं है, पढ़ाई ही नहीं है, ज्यादा तर जगों पर यही हालत है, और सिर्फ यह स्कूली सिक्षक की बै पढ़ाई को ध्यान में देना चाहिए बिहार के जो कॉलेज है वो तो नियोजित शिक्षक नहीं चला रहे हैं पत्ना साइंस कॉलेज पत्ना कॉलेज लंगट सिंग कॉलेज जो भी पहले कि यहां प्रसिद्ध कॉलेज रहे हैं किसी कॉलेज में भी पढ़ाई नहीं हो रही ह एक लाइन में अगर मैं कहूं तो मेरा नौ महिने कानभव ये है कि यहां इस्कूलों की जो अधारना है इस्कूल से खिचड़ी बट रहा है कॉलेज से डिगरी बट रहा है पढ़ाई दोनों में कहीं नहीं हो रहा है